हेलो प्रेंट्स वेल्कम बैक टू एक इंडियन घर आज हम बनाने जा रहा है ठंडी ठंडी लस्टी गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका है और इस मौसम में हमें ठंडा पीने का बहुत मन होता है तो हमने सोचा क्यों ना आपके साथ हम अपनी रेसेपी शेयर करें ठंडी ठंडी लस्टी की आए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें कीन चीजों की जरूरत है आधा किलो दही, एक कटोरी शक्कर, केसर और मलाई और ठंडी ठंडी बर्ण तो चले शुरू करते हैं लस्टी बनाना सबसे पहले ग्राइंडर में हम डालेंगे दही उसके बाद हम इसमें डालेंगे शक्कर शक्कर आप अपने हिसाबते डालें आपको कितना मीठा चाहिए पिर डालेंगे बर्ण और फिर हम हिन सब को एक साथ पीश लेंगे हम ने इसे अच्छे तरह से पीश लिया है अब हम इसे ग्लास में निकाल लेंगे अब हम इस पर डालेंगे मलाई इससे हमाई लस्टी का टेस्ट और अच्छा आएगा और अब हम इसे केसर से सजाएंगे तो आप देख सकते हैं फ्रेंस हमने चुटकियों में लस्टी रेडी कर दे तो इंतिदार की जबादकार जल्दी से इस गर्मी में ठंडी ठंडी लस्टी बनाएं और हमें बताएं कि आपको इस लस्टी कैसी लगी अगर आपको इस लस्टी की रेडी पसंद आए तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है तक और क्योंस्ता है से लिएँ अगर से लिंक रहारो से लिएँ झाल झाल